नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Ankit Inspires India पर। मैं हूं ankit avasthi, आप हैं मेरे साथ में हमारे विदेश मंत्री डॉक्टर s jaishankar साहब के हाल ही में दिए एक बयान पर चर्चा करने के लिए, जो कि अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में इस समय सुर्खी बन चुका है। हालांकि जब जब जयशंकर साहब विदेश जाते हैं तो सही मायने में अपने विदेश मंत्री होने का दायित्व निभाकर आते हैं, यानी विदेश में जाएंगे और विदेशियों के बीच में जाकर उन्हीं के मजे लेकर आएंगे। और इस बार का जो वाकया है वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि इस बार हमारे विदेश मंत्री जब विदेश में जर्मनी गए हुए थे तब अमेरिका के विदेश मंत्री के सामने बैठकर रूस की तारीफ करते हुए अपनी तारीफ में बोले कि अगर मैं स्मार्ट हूं तो इसमें मेरी क्या गलती है। अब ये स्मार्टनेस उन्होंने अपनी बताई कि भारत की बताई, आज के सेशन में इसी विषय पर चर्चा की जाएगी, क्योंकि वाकया बड़ा इंटरेस्टिंग हुआ है। हालांकि इनके लाइफ में इंटरेस्टिंग वाकये कम नहीं है। इन्होंने जब जब विदेश यात्राएं की हैं सुर्खियां बनाई हैं और भारत का मान बढ़ाया है। फिर चाहे यूएन के अंदर जयशंकर साहब द्वारा पाकिस्तानियों को मजा चखाना हो या फिर कनाडा को मजा चखाना हो, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रूस की हिम, के साथ में हिमायत करना हो, या फिर अपने पक्ष को रखते हुए रशियंस के सामने, अपने पक्ष को रखते हुए यूरोपियंस के सामने यूरोपियंस को ही आईना दिखा के आना हो, ये तमाम वो बातें हैं जिन्हें लेकर के s jaishankar साहब एनी टाइम सुर्खियों में बने रहते हैं। चर्चा ही तब से ज्यादा शुरू हुई जब से रशिया यूक्रेन वॉर शुरू हुआ और अमेरिका ने दुनिया भर के देशों से रूस से तेल ना मंगाने का कहा। भारत लेकिन अब तक तेरह गुना तेल ज्यादा इंपोर्ट कर चुका है। ऐसी स्थिति में निश्चित है कि सवाल भारत से ही पूछे जाएंगे और तेल वेस्टर्न वर्ल्ड की एक बहुत बड़ी परेशानी है। आप ये समझिए कि दुनिया में अगर कभी जी ट्वेंटी की स्थापना हुई थी तो उसके पीछे भी कहीं तेल का संकट ही था। यानी तेल दुनिया के लिए बहुत बड़ा क्राइसिस है और होना भी चाहिए ना। जिस प्रकार से आप और हम भोजन के बिना नहीं रह सकते, ऐसे इकोनॉमीज, कंट्रीज बिना फ्यूल के नहीं रह सकती और फ्यूल जहां से आता है उसकी चर्चाएं होंगी ही। जैसे रोटी कपड़ा मकान आम आदमी की जरूरत होती है, ऐसे कंट्रीज के लिए व्यापार और व्यापार के साथ साथ तेल बहुत बड़ी जरूरत होती है। और तेल जैसे सवाल पर s jaishankar साहब से सब कोई सवाल पूछ ले तो साहब उनके परिणाम क्या होते हैं वो हाल ही में सुर्खियां बने हुए हैं। ब्लिंकन बगल में बैठे हैं, अमेरिकी विदेश मंत्री बगल में बैठे हैं और आप हमारे द्वारा ये कह दे रहे हैं कि if I am smart enough why why is it a problem, तो ये दिक्कत की बात क्यों है? यहां पर इन्हा इनका खुद के प्रति आई शब्द का संबोधन भारत के लिए है, यानी भारत अगर स्मार्ट है तो इसमें किसी को दिक्कत क्यों होनी चाहिए। अब ये मामला क्या था, वाकया क्या था, वो भी जान लीजिए साथियों। असल में जर्मनी के अंदर एक म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस चल रही है, जो साठवीं म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस है, जो कि <clears throat> बैरिशफ करके एक होटल है जर्मनी के अंदर, वहां पर आयोजित की जा रही है। दुनिया भर के बड़े सारे देश इस इस कॉन्फ्रेंस में आते हैं और दुनिया में युद्ध का जो प्रभाव है या युद्ध किससे कैसे निपटा जाए, दुनिया के अंदर जो प्रभाव से नुकसान हो रहे हैं उनसे कैसे बाहर निकला जाए, उन तमाम चीजों पर इस म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में चर्चाएं होती हैं। कॉन्फ्रेंस में लगभग 70 से अधिक देश, 140 से बड़े डेलीगेशन सब आते हैं। आप इसका अंदाजा इससे लगा लीजिए कि इसमें जर्मनी के विदेश मंत्री, अमेरिका के विदेश मंत्री, भारत के विदेश मंत्री, चीन के विदेश मंत्री जैसे लोग उपलब्ध हैं, तो निश्चित ही ये कोई बड़ा ही इवेंट रहा होगा। और ये जर्मनी के तीसरे सबसे बड़े शहर राजधानियों के बाद में म्यूनिख में आयोजित किया जाता है। म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के नाम से इस बार भी ये 16 से 18 फरवरी के बीच में आयोजित किया जा रहा था। इसका थोड़ा सा इतिहास जान लीजिए ताकि इसकी वैल्यू आपके दिमाग में क्रिएट हो जाए। जो व्यक्ति आपको यहां पर स्क्रीन में दिखाई दे रहे हैं, इनका नाम है एवॉल्ड फॉन क्लाइस्ट। इनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और कहा जाता है कि ये एडोल्फ वॉन क्लाइस्ट जब सेना में हुआ करते थे तो हिटलर को मारने का सपना देखा करते थे, यानी कि इन्होंने हिटलर को मारने के बारे में भी विचार किया था। तो ऑब्वियस सी बात है वेस्ट के तो ये पसंदीदा रहे ही होंगे। एडोल्फ वॉन क्लाइस्ट नाम का जो ये व्यक्ति है जिसने इसकी शुरुआत की, उन्नीस सौ सत्तानवे तक ये व्यक्ति चलाता भी रहा इसको अपने स्तर पर उन्नीस सौ तिरसठ से, लेकिन इसके द्वारा चलाए जाने पर दुनिया भर के लोगों के बीच में मंच बना करके चर्चा करके कि दुनिया में कैसे शांति लाई जाए, कैसे शांति समझौता स्थापित किया जाए, तमाम प्रकार की ये व्यक्ति बात किया करता था। लेकिन जब ये नहीं रहा दुनिया में तो फिर इसकी इसकी मेजबानी जर्मनी के पूर्व राजनयिक वॉल्फगांग इशिंगर ने शुरू की। इसके बारे में इतिहास जानना इसलिए जरूरी है कि कई आप में से ऐसे लिसनर्स भी हैं जो यूपीएससी जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें यह जानकारी पता हो कि यह स्थापना होने के बाद में फिर से बदला गया और इशिंगर ने ही इसे म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के नाम से नॉन प्रॉफिट कंपनी के रूप में रजिस्टर किया, जो 18 में जाकर के नॉन मतलब म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस फाउंडेशन के नाम से रजिस्टर्ड हुई और जिसे दुनिया भर के देशों की तरफ से चैरिटी मिलना शुरू हुई। ये कितनी खास है इसको इस बात से समझ सकते हो कि अमेरिका और रूस के बीच में हथियारों को लेकर के जो समझौता हुआ था, जिसे न्यू स्टार्ट ट्रीटी के नाम से जाना जाता है, जो फिलहाल टूट चुकी है, उसकी कभी हस्ताक्षर इसी म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में रेटिफिकेशन के हस्ताक्षर हुए थे। ठीक है, और जब से बनी है तब से लगातार चली आ रही है। अभी इसका साठवां सत्र चल रहा था, बड़े सारे देश इसके अंदर हाजिर होते हैं। केवल दो ही बार जब से ये बनी है तब से लेकर ये स्थगित हुई है। एक हुई उन्नीस सौ सत्तानवे में जब क्लाइस्ट की सेवानिवृत्ति के कारण इसे स्थगित किया गया, और एक उन्नीस सौ इक्यानवे में जब गल्फ युद्ध हुआ। इसके बाद में इसको कभी स्थगित नहीं किया गया। कोरोना के काल में भी ये ऑनलाइन आयोजित की गई। यानी एक प्रकार से ये इस प्रकार समझिए, जैसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जब हम बात करते हैं तो इकोनॉमिक फोरम में बात करते हैं तब कहते हैं कि वहां पर अर्थशास्त्र के बारे में बात होती है। सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के अंदर जब हम बात कर रहे हैं तो दुनिया की सुरक्षा को लेकर के म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के अंदर बातचीत होती है। दुनिया के देश सुरक्षाओं को लेकर के बात करने आते हैं। जैसे शंग्रीला डायलॉग फेमस है सिंगापुर का, बिल्कुल कुछ वैसे ही ये बहुत ज्यादा फेमस सिक्योरिटी डायलॉग है जो कॉन्फ्रेंस होती है डिफेंस को लेकर के कि कैसे दुनिया में सुरक्षा और उसके मतलब प्रभाव उनको न्यूट्रलाइज किया जा सके जो युद्ध से पैदा हो रहे हैं। ठीक है ना।
भारत कब से इसमें शामिल हो रहा है? तो जब बर्लिन की दीवार ढहाई गई उसके बाद एशियन कंट्रीज को भी इनविटेशन मिलने शुरू हुए, जिसमें चीन, जापान, भारत सब शामिल हुए और भारत 1999 से इसके अंदर चला आ रहा है। तो मौका क्या था, दस्तूर क्या था, वो हमने आपको पहले भूमिका में बता दिया कि म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस क्या है। म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर s jaishankar साहब पहुंचे हुए थे। ये साठवां क्रम था इसका, यानी साठवीं बार आयोजन हो रहा था जर्मनी के अंदर। ठीक है, यहां पर आप पहुंचे, अपने साथ अधिकारियों को लेकर गए, इनके साथ में द्विस्तरीय वार्ता की, जर्मन के ऑफिसर्स के साथ भी बातचीत करी, ये सारी चीजें इन्होंने बाकायदा टेबल पर बातचीत करी।
India has more of a uh, multiple mindset.
इसी बीच में इनसे सवाल पूछा गया और पूछा गया कि साहब आपके पास में मल्टीपल ऑप्शंस हैं, आपकी मर्जी है।
Is, would, would that be, would that be right? Um, from non-alignment to, I think you may have called it, or somebody else called it, all alignment.
अब भाई जो जो होस्ट हैं वो पूछ रही हैं, जयशंकर साहब बैठे हुए हैं, जयशंकर साहब साहब बैठे हुए हैं, उन्हीं के साथ मंच पर जर्मनी की विदेश मंत्री बैठी हैं, अमेरिका के विदेश मंत्री बैठे हुए हैं और उन्हीं के बीच में इनसे सवाल पूछा जा रहा है।
So you can pick and choose alliances, but you can also pick and choose topics on Russia. For example, you still buy uh, Russian oil.
तो आपके पास में इतने ऑप्शंस हैं, आप जरूरत के हिसाब से रूस को यूज कर रहे हैं, अमेरिका को यूज कर रहे हैं, वेस्ट के साथ आप काम कर रहे हैं, और ये कैसे आप पॉसिबल हो रहे हैं?
Is that, is that okay with your uh, counterpart from the US? Everything is your, your relationship is fine, you can do whatever you want, whenever you want?
तो आप यहां पर देखें तो ये अमेरिकी विदेश मंत्री हैं जो यहां पर बैठे हुए हैं और संभवतः आप सुन नहीं पा रहे होंगे, तो मैं इसे आपके लिए अलग से एक बार प्ले कर देता हूं, आप उसे सुनिएगा क्योंकि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो मैं आपको ये सुनाना जरूर चाहूंगा।
India has more of a um, multiple choice mindset. Is, would that be, would that be right? Um, from non-alignment to, I think you may have called it, or somebody else called it, all alignment. So you can pick and choose alliances, but you can also pick and choose topics. On Russia, for example, you still buy uh, Russian oil. Uh, is that, is that okay with your uh, counterpart from the US? Everything is, your, your relationship is fine. You can do whatever you want, whenever you want?
Uh, <laughs> okay. First of all, uh, no, no.
I mean, you're sitting next to each other, so.
First of all, uh, delighted uh, to be here. Uh, and I couldn't find a better set of people to be with on the stage. Uh, so thank you for whoever put us all together. Uh, your question, uh, do we have multiple options? Answer is yes. Uh, is that a problem? Why should it be a problem? If I'm smart enough to have multiple options, you should be admiring me. You know, you shouldn't be criticizing. <laughs> Now, is, is that a problem for other people? I don't think so. I don't think so, uh, certainly in this case uh, and in that case, because look, uh, we try to explain what are the different pulls and pressures which countries have. And uh, it's very hard to have a unidimensional relationship. Now, again, different.
जयशंकर साहब की हाजिर जवाबी आपने इस सत्र में सुनी होगी और जो सवाल था वो कुछ इस प्रकार से था कि do we have multiple options, क्या हमारे पास बहुत से ऑप्शंस हैं? The answer is yes. Is that a problem? Why should it be a problem? If I am smart enough to have multiple options, you should be admiring, admiring to me, not criticizing me. अगर मेरे पास बहुत से विकल्प हैं तो आपको मेरी तारीफ करनी चाहिए, क्रिटिसाइज ही नहीं करना चाहिए, मेरा विरोध नहीं करना चाहिए। जयशंकर साहब की इस बात ने सभी बैठे हुए लोगों के बीच में एक बहुत ही लाइट मोमेंट क्रिएट किया, लेकिन भारत ने अपनी बात को बहुत ही अच्छे से और स्पष्टता के साथ कहा। इस विषय को आप थोड़ा और गहराई से तब समझ पाएंगे जब आप ये समझेंगे कि भारत दो विरोधियों के बीच में अपने हितों को बेहतरीन तरीके से आगे खींच रहा है। विचार कीजिए कि जहां हम अमेरिका के साथ आगे बढ़ रहे हैं अपने द्विपक्षीय संबंधों को लेकर, हम अमेरिका के साथ पुराने समय की तुलना में फिलहाल बहुत अच्छे से आगे निकले हुए हैं, बहुत अच्छे रिलेशंस मेंटेन कर रहे हैं। वहीं रूस के साथ, जो कि अमेरिका का सख्त विरोधी है, या ये कहिए अमेरिका रूस का सख्त विरोधी है, हम उसके साथ भी व्यापार में ऑल टाइम हाई चल रहे हैं। हमने इतना तेल उनसे खरीद लिया है, हम वहां जाते हैं, उनकी बातें करते हैं, उनके मुद्दों पर उनके साथ बैठते हैं। यानी कि एक अकेला व्यक्ति जो दो अपोजिट पार्टियों के बीच में बैठा है और बैठ करके अपने हितों की पूरी तरह से देखभाल कर रहा है, तो निश्चित ही यह सराहना का पात्र तो बनता है। और यह सवाल भी बहुत सही था। कारण क्या था कि भारत के बारे में कहा जाता था कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर फिनिश हुआ, उसके बाद दुनिया के देशों में यह स्पष्ट हो गया कि कौन किस तरफ जाएगा, यानी कि यूनाइटेड नेशंस बना जरूर था, लेकिन अमेरिका एक शक्तिशाली देश बनकर बाहर निकला था। शक्तिशाली देश था, दूसरी तरफ रशिया था। तो अमेरिका और रशिया के बीच का जो कंफ्लिक्ट था, इसने भारत को उस समय एक स्टैंड लेने से बचाया और हमने नॉन अलाइन मूवमेंट का रास्ता पकड़ा, यानी कि हम किसी के साथ नहीं हैं। हमने गुट निरपेक्ष नीति की शुरुआत की और हम कभी भी किसी का पक्ष लेने से बचते थे। लेकिन आज के समय में भारत जहां रूस की आवश्यकता होती है वहां रूस के पक्ष में खड़ा होता है, अमेरिका की जहां आवश्यकता होती है उसके पक्ष में खड़ा होता है। यानी इंडिया ने हाल ही के समय पर अपना स्टैंड पूरी तरह बदल दिया है। जहां हम हमेशा यह कहते थे कि नहीं साहब, आप दोनों के बीच में मैं नहीं बोलूंगा, वहां हमने रास्ता निकाल लिया है कि आप दोनों की बात आपस में नहीं है तो कोई बात नहीं, मैं आप दोनों के बीच का वाया बन जाऊंगा, आप मेरे माध्यम से बात कर लीजिए, आप दोनों को एक दूसरे से ही तो नहीं करनी है ना, कोई बात नहीं, मुझे रास्ता बना लीजिए, यूं चल लीजिए। यही तो कारण है कि हम अमेरिका से, अमेरिका वाले रूस से परेशान है, कोई बात नहीं, यूरोप वाले रूस से परेशान है, कोई बात नहीं, रूस से मैं तो नहीं हूं ना, आप मुझसे नहीं हो ना, बोले कोई बात नहीं, तो ऐसा करते हैं मैं उनसे तेल खरीदता हूं, मैं उनसे कोयले खरीदता हूं, आपको बेच दूंगा, आप मुझसे अच्छा रहो, मैं उनसे अच्छा रहूंगा। और ये दुनिया को पहली बार ही दिखने में मिला। हालांकि <laughs> कौवा भी हंस की चाल चलने निकला था, इमरान खान जो जेल में है वो भी हमारी होड़ा होड़ रूस से अच्छा व्यवहार करने निकले थे, लेकिन अमेरिका ने झांप लिया उसको, अच्छा बेटा हमारी बिल्ली हमको म्याऊ, हम तुमको रोटी देकर बड़ा किए और तुम हमसे निकलकर उनसे हाथ मिलाने जा रहे हो। इंडिया तो वो है जो डे वन से, जब हम तुम्हारे साथ खड़े थे तब से वो रूस के साथ खड़ा है भाई, उसका तो समय है, आज इंडिया अपने समय का यूटिलाइज कर रहा है। तो ऐसी स्थिति में इंडिया ने अपनी बातों को इतनी अच्छे से रखा, ये एक मतलब अच्छे दिमाग की, एक इंटेलिजेंट दिमाग की बहुत बड़ी पहचान है। यहां एक बात और अच्छे से निकल कर आई, और जो विशेष रूप से ऐसा छात्र वर्ग है जो तैयारियों में है, जो किसी इंटरव्यू की तैयारी में है या कहीं पर भी अपनी बातें रख रहा हो, वो इस बात पर बहुत फोकस करे। यहां पर जयशंकर साहब ने एक बहुत अच्छी बात मेंशन करी है, और बात क्या है, यहां पर इन्होंने कहा है कि ऐसा क्यों माना जाए कि दुनिया में कोई देश, ये बिल्कुल वैसे है कि either on my my way और नो वे, ऐसी स्थिति तो नहीं होनी चाहिए, यानी कि लेफ्ट और राइट दो ही दो ऑप्शन होते हो, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। यानी कि वेस्ट के केस में अगर कोई ये माने, पश्चिमी देशों के केस में अगर कोई ये माने कि कोई देश एंटी वेस्ट होगा या फिर वेस्ट होगा, ऐसा तो नहीं हो सकता। ऐसा भी तो हो सकता है कि कोई देश नॉन वेस्ट हो। इसका मतलब क्या है? देखिए, ऐसा माना जाता है कि या तो आप पश्चिमी देशों के साथ हैं या उनके विरोध में हैं। दुनिया में हमेशा दो धड़े देखने की परिपाटी रही है। दो धड़ों में हमेशा रशिया वर्सेस यूएस चलता रहा। रशिया जब टूटा 1991 में और धीरे धीरे वो सारा अटेंशन चाइना खींचने लगा, तो चाइना वर्सेस अमेरिका होने लगा, और रशिया और चाइना एक खड़े हो गए तो फिर से दो ध्रुव बनने लग गए। लेकिन इंडिया कह रहा है कि हम एंटी वेस्ट क्यों कहलाएं, हम पश्चिम विरोधी नहीं हैं, हम नॉन वेस्ट हैं, यानी कि हम पश्चिम के साथ नहीं, पश्चिम में नहीं हैं, लेकिन हम अपने हितों की रखवाली तो जानते हैं ना। हमारे वेस्ट के साथ अच्छे संबंध हो सकते हैं, हम रिश्तों को बेहतर करने के लिए आगे बढ़ सकते हैं। इस प्रकार की जो इनकी बात है, ये कोई पहली बार नहीं है।
Ago you called Pakistan a
आपने पहले भी बहुत बार धमाके किए हैं, आपने पहले भी पाकिस्तान को लपेटा था जब ये पूछा गया था कि आप पाकिस्तान को टेररिज्म का एपिसेंटर कहते हैं, तो एक पत्रकार ने इनसे पूछा तो ये उनको वहीं ग्रिल कर दिए, कहने लगे कि आप कह रहे हैं कि मैंने कहा है, मैं दोबारा कह देता हूं it's a epicentre, और मैं इससे ज्यादा और हार्श वर्ड भी यूज कर सकता हूं, मैं इससे ज्यादा भी बुरा बोल सकता हूं, लेकिन ठीक है, जिस देश में सरकारी संरक्षण में सेना के द्वारा ट्रेनिंग प्राप्त करके टेररिस्ट दूसरे देश की संसद पर हमला करने चले आते हैं, इससे ज्यादा खुलेआम और क्या तरीका हो सकता है।
ago you called Pakistan a the epicenter of terrorism. But I did it again today without using the word. This uh, doesn't sound very diplomatic, does it? Because you are a diplomat doesn't mean you are untruthful. Uh, I could use much harsher words than epicenter. But really, considering what has been happening to us, I think epicenter is a very diplomatic term because this is a country which has attacked the
तो जयशंकर साहब ने दुनिया को भारत का जो स्टैंड है वो बहुत क्लैरिटी के साथ बताना शुरू कर दिया है कि हाँ ऐसा है तो है, और आपको ये सुनना भी पड़ेगा। और भी बहुत सारे ऐसे नजारे रहे हैं। तो भारत के जयशंकर साहब का जैसे ही ये स्टैंड आया, तुरंत सुर्खियां बनने लगा, लोगों ने ट्वीट्स लेने शुरू कर दिए, इनकी सारी बातें की, तो लोग लिखना शुरू कर दिए कि if I am smart enough to have multiple options, you should be admirer to me, not criticising me. यह आने वाले समय में एक डायलॉग बन जाएगा, लोग आने वाले समय में इसका मल्टीपल टाइम यूज करेंगे विद डिफरेंट डिफरेंट फ्रेजेस और with different different what you can say कि कंडीशंस के साथ साथ लोग इसका उपयोग करेंगे, मुझे ऐसा प्रतीत होता है। जयशंकर साहब भी लौट कर आए, लौट कर आए तो एज यूजुअल हमेशा की तरह ये अपनी यात्रा का वृतांत पूरा एक शॉर्ट वीडियो में बताते हैं। आपने पूरा जर्मनी की यात्रा को अपने वीडियो के अंदर समाहित करके डाला कि 16 से 18 फरवरी के बीच में यहाँ था। यहाँ पर ये जो हॉफ करके होटल है, श्री हॉफ करके होटल, इसके अंदर मीटिंग थी, यहाँ पर हम गए और यहाँ पर ये बात इन्होंने बोली, विदेश मंत्री जो अमेरिका के यहाँ पर थे इनके सामने बोली। तो देखिए ये सारी बातें वो हैं जिससे दुनिया भारत के बारे में व्यू बनाती है, पॉइंट्स बनाती है। जैसे आप इसको ऐसे समझिए, आप में से कई लोग ये लगेंगे कि ये केवल बयानबाजी ही तो है, इस बयानबाजी का क्या महत्व है? नहीं साहब, जिन लोगों के सामने दी जा रही है ये बयानबाजी वो छोटे लोग नहीं हैं। बयानबाजी मीडिया के सामने, अपोजिशन पार्टीज के सामने दी जा सकती है, मतलब देना तो वहां भी नहीं चाहिए, लेकिन आप वर्ल्ड फोरम में खड़े हैं, वहां पर आपके साथ में बैठे हुए हैं अमेरिका के विदेश मंत्री, सामने बैठे हुए हैं चीन के विदेश मंत्री, मंच पर जर्मनी का विदेश मंत्री साथ बैठा हुआ है और आप अपनी बातें खुलकर रख रहे हैं। यानी कि आप साफ उनसे ये क्लियर कर रहे हैं कि देखिए मुझे कोई दिक्कत नहीं है और आपको भी दिक्कत होनी नहीं चाहिए। इससे भारत के प्रति दुनिया का नजरिया बदलता है। अब आप में से कुछ लोग संभवतः ये सवाल करेंगे, नजरिया बदलने से क्या होता है? बहुत कुछ होता है। जैसे आज हमारे दिमाग में बहुत से देश ऐसे हैं जो हमसे छोटी इकोनॉमी है, हमसे कम सक्षम है, लेकिन उनके प्रति मन में ऐसा भाव है कि यार ये लोग बड़े स्ट्रांग प्रकार के हैं, राष्ट्रभक्ति इनके अंदर बहुत बड़े लेवल की है, ये लोग अपने देश के लिए कुछ भी कर सकते हैं। जैसे अगर हम इजराइल की बात करते हैं तो इजराइल हमसे बहुत छोटा है, बहुत छोटी इकोनॉमी भी है और हमसे बहुत ही कम संसाधनों के साथ वो दुनिया में अपने वक्तव्यों के कारण, अपने दुनिया में लिए गए स्टैंड के कारण चर्चा का विषय बना रहता है। और भी कोई देश, चाहे आप अफ्रीका के तरफ से उठाएं, साउथ अफ्रीका उठाएं, ब्राजील उठाएं, दुनिया में बहुत से ऐसे देश हैं जो अपने स्टैंड के कारण सुर्खियों में रहे हैं, चाहे फिर साउथ अमेरिका, साउथ कोरिया हो, चाहे सिंगापुर हो, ये वो देश हैं जिन्होंने समय समय पर अपनी बातें खुलकर रखी हैं। ये नहीं कि आपको जो पसंद है वही बात करेंगे, जो आपको दिखे वही बन के हम रहेंगे, ऐसा नहीं है, है ना। तो भारत ने हमेशा से, मतलब इन दिनों में जो ये इस परिवर्तन किया है, ये दुनिया को भारत के नए रूप के रूप में दिखाई दे रहा है। ऐसी स्थिति में इनका कहना है कि भारत को सबसे अच्छा विकल्प चुनने का अधिकार है और ऐसी की स्थिति हमने रशिया यूक्रेन जंग के बाद देखी है और हमने खुद से ये चीजें प्रोड्यूस की हैं। ये बार बार मंचों पर कहते रहे हैं कि वेस्ट ने पाकिस्तान को वेपन देने की शुरुआत से प्रेफरेंस दी हमारी तुलना में, हमने कुछ नहीं कहा। ऐसी स्थिति में रूस से भारत फ्यूल खरीदने की बजाय यूरोप को देख रहा है, हमने हमने अपना स्टैंड बनाया है। और साथियों ये प्रमाण है कि हमने चौरासी बिलियन डॉलर का अक्टूबर महीने के अंदर तेल खरीदा है, जो कि कई टाइम्स ज्यादा है लास्ट टाइम की तुलना में। यही तो कारण है जयशंकर साहब के सम्मान में खुद पुतिन अपना प्रोटोकॉल तोड़कर मिलने चले आते हैं, यानी कि उन्हें भारत जैसा मित्र कहां मिलेगा और जयशंकर साहब जैसा प्रवक्ता कहां मिलेगा जो भारत रूस संबंधों की इतनी जबरदस्त तरीके से व्याख्या करता हो। आपको याद होगा पिछले महीने हमने ये सेशन किया था दिसंबर के अंदर, जिसमें हमने आपको यह बताया था कि पुतिन ने भारत के लिए अपना प्रोटोकॉल तोड़ा था। जयशंकर साहब से मिलने के लिए उन्होंने अपने जो नियम है वो तोड़ करके मुलाकात की थी और उसमें भारत के लिए, भारत के पक्ष में कुछ बातें भी कही थी।
ऐसी स्थिति में जयशंकर साहब जहां जहां जा रहे हैं भारत को लेकर के एक अलग इमेज क्रिएट कर रहे हैं। उन्हीं की याद में अगर आप पुराने इतिहास को खोजें कि कौन सी कौन सी ऐसी बातें हुई हैं, तो जयशंकर साहब ने पाकिस्तान को भी अपनी तरफ से हिदायत दी थी कि अच्छा पड़ोसी बनकर रहो, अपने आप को साफ करो तो संभव है कि आपके लिए कुछ बात करें। यूएन में इनसे एक पत्रकार ने ऐसे सवाल पूछ लिया था कि सर ये बताइए कि आप पाकिस्तान को लेकर कहते हैं कि वो टेररिस्ट स्टेट है, कब आप लोगों के बीच में रिश्ते सामान्य होंगे? तो बोले जब पाकिस्तान चाहेगा तब सामान्य होंगे, हमसे क्यों पूछ रहे हो, टेररिज्म वो फैला रहे हैं। तो अपने वन स्टॉप आंसर्स के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। हमने इन सब पर कहीं ना कहीं सेशंस आप लोगों के साथ साझा किए हुए हैं, ठीक है ना। ऐसे ही जयशंकर साहब से काफी सारे प्रश्न पूछे गए, जिसमें यह पूछा गया कि आप russian oil इंपोर्ट क्यों करते हैं, तो उन्होंने साफ कहा कि भाई क्यों ना करें, आप रशिया वाले से, यूरोप वाले हमसे कहीं ज्यादा तेल और गैस मंगाते हैं, भारत से यह अपेक्षा क्यों की जाती है कि भारत तेल मंगा रहा है, हम अपने हित सोच रहे हैं, तुम अपने हित सोचिए। ऐसे ही मतलब हर चीज में बहुत सारे ऐसे एपिसोड हैं जिन पर हमने कहीं ना कहीं Ankit Inspires India Apni Pathshala इन पर सेशंस किए हुए हैं, आप जाकर के उन्हें देख भी सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सारे सेशंस हमने यहाँ पर प्रॉपर तरीके से पहले भी कोट किए हैं, तो अभी तो केवल रेफरेंस में हमने बताया है। तो वेस्ट का क्रिटिसिज्म क्यों है भारत को लेकर के, तो निश्चित ही भारत एक नई उभरती हुई अर्थव्यवस्था है, पश्चिम को यह बात तो अखरने वाली ही है। वेस्ट भी बड़ा ही मतलब अनोइंग प्रकार की हरकत कर रहा है, मतलब उन्हें यह बात खुशी दे रही है कि हम रूस से डायरेक्ट तेल नहीं मंगा रहे, हम इंडिया से तेल मंगा रहे हैं, ये हमारे लिए अच्छा है। बोले इससे क्या फायदा है? बोले इससे फायदा यह है कि रूस पैसे वाला नहीं बन रहा है, भारत पैसे वाला बन रहा है, इससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इससे हमें भी कोई दिक्कत नहीं है कि चलो कोई बात नहीं, तुम्हें दिक्कत नहीं तो हमें क्या दिक्कत होगी। यही कारण है कि भारत सैंतीस बिलियन डॉलर का तेल मंगा चुका है और अमेरिका को भी हम यही से साफ किया हुआ तेल बेच दे रहे हैं। भारत लंबे रूट से तेल मंगा रहा है, बढ़िया से तेल अपना बेच रहा है, तो हमारे बीच भी बढ़िया इनके साथ चल ही रहा है, ठीक है ना। ऐसी स्थिति में फिलहाल चर्चा यह भी चल रही है कि रशिया के साथ तो हम अभी लॉन्ग टर्म डील करने की प्लान कर रहे हैं, जिसमें हम अपनी रिफाइनरीज के लिए लंबे समय तक वहां से तेल मंगाते रहेंगे। क्या इस सिक्योरिटी डायलॉग में भारत का ही चर्चा था, क्या कोई और चर्चा नहीं थी? क्या नहीं थी भाई? युद्ध की बात चल रही हो, रशिया यूक्रेन की चर्चा ना हो, ये तो खैर संभव है ही नहीं, क्योंकि 2022 से अब तीसरे साल में एंट्री कर गया है युद्ध। लेकिन यहां पर इजराइल की बात भी आई, और जब देखिए म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस है तो युद्ध से रिलेटेड बातें होंगी, तो युद्ध से रिलेटेड बात में यहां इजराइल को लेकर के भी बात हुई। और ऐसी स्थिति में भारत ने अंतर्राष्ट्रीय मंच पर फिर से एक और महत्वपूर्ण बिंदु बोल दिया, और वो क्या बोल दिया? भारत ने साफ कह दिया कि 7 अक्टूबर को जो घटना हुई थी इजराइल के ऊपर, जो हमास की घटना हुई थी, वो एक आतंकी घटना थी। आपको ध्यान होगा कि भारत में जो इजराइल के राजदूत हैं वो भारत से कई बार कह चुके हैं कि आप उसे हमास को आतंकवादी डिक्लेयर करिए। हमने आतंकवादी भले ही उसने डिक्लेयर ना किया हो, लेकिन हम इस घटना को आतंकवाद बताएं कि नहीं, जो इजराइल पर हुआ वो आतंकवादी घटना थी, नंबर एक। नंबर दूसरा, लेकिन हमने फिलिस्तीन के लिए भी अपनी बात बहुत अच्छे से यहां पर रखी और क्या कहा कि फिलिस्तीनियों की सुरक्षा के प्रति बहुत सावधान इजराइल को रहना चाहिए और मानवीय कानून का पालन करना चाहिए, क्योंकि यह एक अंतर्राष्ट्रीय दायित्व है।
तीसरी बात फिर कही, यानी इजराइल से कहा कि फिलिस्तीन को लेकर केयरफुल रहें। तीसरी बात यह कही कि भाई दुनिया को यह तय करना चाहिए कि जो बंधक फिलिस्तीन के पास इजराइल के हैं उनकी वापसी सुनिश्चित हो। वहीं चौथी बात फिलिस्तीन के लिए कही कि मानवीय गलियारे की जरूरत है। मानवीय गलियारा मतलब क्या है? आपको याद होगा जब रशिया यूक्रेन कंफ्लिक्ट हुआ था, भारत ने यूक्रेन में फंसे हुए भारतीयों को निकालने के लिए रेड क्रॉस की मदद से जब लोग निकाले थे तो ये तय किया गया था कि इस समय पर कोई गोलीबारी नहीं होगी। फिर हमने अपने लोग बाहर निकाले थे, उसे मानवीय गलियारा कहा गया। एग्जैक्टली ऐसे ही इनके केस में कहा गया कि फिलिस्तीन में मानवीय गलियारा बनाया जाए ताकि जो लोग वहां से कहीं और जाना चाहें वो बाकायदा वहां से निकल सकें। कुछ इस तरह की भी यहां पर मतलब अपनी तरफ से, भारत की तरफ से मतलब प्रस्ताव दिया गया। कहने का मतलब साफ है कि भारत इजराइल और फिलिस्तीन में दोनों का को एग्जिस्टेंस, जिसे टू स्टेट थ्योरी कहते हैं, उसको चाहता है और ऐसी स्थिति में आतंकवाद के प्रति भी जीरो टॉलरेंस रखता है। ये बातें हमने यहां पर साफ साफ कही। एक और वाकया यहां पर घटित हुआ और वो क्या था, चीन के विदेश मंत्री जो वांग वी हैं वो भी यहां पर प्रेजेंट थे। जैसा मैंने आपसे कहा अंतर्राष्ट्रीय मंच है तो होंगे ही, बड़ा मंच है। तो ऐसी स्थिति में वांग वी जब जयशंकर साहब से मिले तो वो नजारा भी देखने लायक था। हालांकि इन दोनों के बीच में कोई टेबल टॉक नहीं हुई, लेकिन आप मंच से उतरे, उतर करके एक दूसरे को रिकॉग्नाइज किया। ये बिल्कुल वैसा नहीं था जैसा पाकिस्तान के केस में होता है। पाकिस्तान के केस में तो ये तक तय किया जाता है कि पाकिस्तान वाले दूसरा रास्ता लेंगे, इंडिया वाले दूसरा रास्ता लेंगे, दोनों की नजरें भी नहीं मिलनी चाहिए। लेकिन यहां पर बाकायदा वांग वी के साथ में आपकी जो भी बात हुई, चाहे यही बात हुई हो और भाई साहब कैसे हो, खाना पीना सही लगा कि नहीं लगा, आप आए हैं, अच्छा लग रहा है, खुश रहिए, फलाना फलाना टाइप से, लेकिन जो भी था कुल मिलाकर के यहां जो भी हुआ होगा, इन दोनों के बीच में एक हम्बल जेस्चर हो जाना भी यह दर्शाता है कि ये दोनों देश सूझबूझ के साथ आगे चल रहे हैं। दुनिया के सामने ऐसे नहीं दिखा रहे हैं कि हम एक दूसरे के साथ लड़ाई झगड़ा कर लेंगे टाइप से, है ना। बाकी आप इस विषय पर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर रखिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, और जैसा मैंने आप सभी से कहा है कि आप सबका असीम प्यार हमें प्राप्त हुआ है और ऐसे ही क्रम में आप यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी और हौसला अफजाई करते हैं, क्योंकि यूट्यूब की स्टैटिक्स बताती हैं कि आप में से आधे से अधिक लोग ऐसे हैं जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है। सब्सक्राइब करने का कोई चार्ज नहीं है, एक लाल बटन है उसे दबाइए, दबाते ही सब्सक्राइब हो जाता है। फायदा हमें यह होता है कि हमारा वीडियो आप तक नोटिफिकेशन के रूप में तुरंत पहुंचता है। दूसरा दूसरा ये कि आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं यदि आपको लगता है, जैसे अभी एक भाई साहब ने हमें सुपर थैंक्स में कुछ पैसे भेजे हैं, अगर आपको लगता है कि आप ऐसे हमारी मदद कर सकते हैं तो ज़रूर करें। बाकी हमारी तरफ से हम आपके साथ क्या उपहार साझा कर रहे हैं तो हम बता दें कि Apni Pathshala जो हमारा एप्लीकेशन है वहां पर मेरा जो रुद्र जीएस फाउंडेशन बैच है वो वन फोर डबल नाइन की कीमत पर उपलब्ध है फिलहाल सात दिन के लिए। थ्री थाउजेंड का बैच साइज है और वो अभी वन फोर डबल नाइन में उपलब्ध है। जो भी आप में से उसे एक्सेस करना चाहें कर सकते हैं। ऐसे ही यूपीपीएससी का जो प्रीलिम्स है उसकी तैयारी के लिए ट्रिपल नाइन के अंदर बैच उपलब्ध है।
आरपीएससी पीएसआई के लिए सिक्स ट्रिपल नाइन में और बीपीएससी के लिए विद्यार्थियों के डिमांड पर हमने फोर ट्रिपल नाइन में कंप्लीट फाउंडेशन बैच लॉन्च कर दिया है, इंक्लूडिंग जीएस फाउंडेशन। यदि कोई उसे लेना चाहता है मेरा फाउंडेशन बैच के साथ तो वो फाइव ट्रिपल नाइन में उपलब्ध है। बाकी एक अतिरिक्त सूचना यह है कि जिन्होंने भी अभी तक Apni Pathshala पर जो उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए हमने सेशन किया है वो नहीं देखा है तो वो जाकर वहां से उसे देख सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।